नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि जो हमारे छोटे बच्चे हैं उनकी छाती में जो कफ जम जाता है, सर्दी खांसी जुकाम की वजह से जो कफ जम जाता है छाती में, जिसकी वजह से बच्चा खरखर गड़गड़ की आवाज़ करता है, वो आप कैसे ठीक कर सकते हैं ईजीली घर पर। इसमें आपको बच्चे को किसी प्रकार की कोई मैं खिलाने पिलाने की चीज़ नहीं बता रही हूँ। सिंपली ये जो तरीका मैं आपको बताने जा रही हूँ उसको करने से आपके बच्चे की छाती पे जो कफ जमा हुआ है सर्दी की वजह से, वो इजीली जो है पिघल करके पास आउट हो जाएगा। तो इसके लिए आपको करना क्या है और कैसे करना है वही हम इस वीडियो में जानेंगे। तो चलिए विदाउट वेस्टिंग टाइम आज का वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं दोस्तों। देखिए दोस्तों, सबसे पहले आपको करना क्या है कि आपको जो है इस तरीके से जो अजवाइन होती है हमारी वो लेनी है। अजवाइन के लिए आपको करना क्या है, आपको एक सिंपली कोई भी कॉटन का कपड़ा ले लेना है। कोई भी कॉटन का कपड़ा होता है वो आपको ले लेना है। मैं यहाँ पे हैंकी ले रही हूँ, ठीक है। और उसमें जो है आपको इस तरीके से जो है अजवाइन ले लेनी है, टू टू टेबल स्पून, बस इतनी ही ले लीजिएगा, ठीक है। आप इस अजवाइन को ध्यान से सुनिएगा मैं क्या कहना चाह रही हूँ। इस अजवाइन को आपको क्या करना है, हल्का सा पहले तवे पे जो है गरम कर लेना है। तवा गरम करके बंद कर दीजिए, उस पर आप डाल के इसको गरम कर लीजिएगा, ठीक है। मैं आपको सिंपली यहाँ पे इस तरीके से बता रही हूँ, लेकिन आप जो है गरम कर लीजिएगा थोड़ा सा इसको, ठीक है। अगर नहीं करती हैं तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन अगर कर लेती हैं तो थोड़ा बेटर होगा, ठीक है। देन उसके बाद आपको क्या करना है, ये जो लहसुन की कलियाँ हैं ये ले लेने हैं, ठीक है। उसको आपको इसके अंदर इस तरीके से रखना है। इन लहसुन की कलियों को भी आपको जो है थोड़ा सा रोस्टेड कर लेना है। रोस्टेड करने के बाद आपको इसके अंदर रख लेना है। हल्के ये गर्म हो इस बात का ध्यान रखिएगा। अगेन सुनिए मैंने आपसे क्या कहा, अजवाइन आप गर्म करें या ना करें कोई प्रॉब्लम नहीं है, कर लेती हैं तो बेटर है, नहीं करती हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन अजवाइन के साथ में ये जो आप लहसुन की कलियाँ डाल रही हैं इनको आपको तवे पे सिर्फ मुश्किल से तीस सेकंड के लिए जो है गरम तवे पे आपको इसको जो है गरम हल्का सा रोस्ट कर लेना है। उसके बाद आपको इसके अंदर इसके इसी के साथ में मिक्स कर देना है, ठीक है। और इस तरीके से जो है आपको इसकी जो है इस तरीके से आपको बना लेनी है, इस तरीके से, ठीक है। ये बन गया। अब आपको इसको अभी यूज़ नहीं करना है, ये आपको साइड में रख देना है, ठीक है। ये हमने बना के रख लिया, इसको हमने साइड कर लिया, ठीक है। ये जो तरीका मैं आपको बता रही हूँ ना, ये बच्चों की जो छाती से जो कफ वगैरह है फेफड़ों से, उसको निकालने में बहुत लाभकारी है दोस्तों। अब आपको क्या करना है, बच्चे के जो चेस्ट पर आपको जो है बच्चों की जो विक्स होती है वो यूज़ करना है। ध्यान से समझिएगा कि जो ग्रीन वाली होती है वो नहीं यूज़ करना है, नो, इसको नहीं करना है। हमें बच्चों वाली जो विक्स होती है बेबी रब, वो आपको यूज़ करना है, ठीक है। वो आपको सिंपली जो है इस तरीके से फिंगर टिप पे लेना है और बच्चे के पूरे चेस्ट पे इजीली जो है आपको अच्छे तरीके से उसको जो है इस तरीके से चेस्ट पर जो है यहाँ पे इस तरीके से कपड़े के अंदर से उस तरीके से इसको यहाँ पे पूरे अच्छे तरीके से यहाँ पे अप्लाई कर देना है, इस तरीके से यहाँ पे, ठीक है। उसके बाद आप बच्चे का जो पहला फोल्ड उसने कपड़ा पहना हुआ है वो आप उसको पहना दीजिए। तो अब आपको क्या करना है, पहले आपको बच्चे को जैसे विक्स लगा दी है, ये हमने पोटली बना करके तैयार रखी हुई थी।
उसके बाद आपको क्या करना है, ये हमारा मान लीजिए तवा है, उसमें आपको जो है इस तरीके से हल्का सा लेना है, अपने हाथ पर इस तरीके से प्रेस करके देखना है, ठीक है। देन उसके बाद बच्चे की इस तरीके से हल्की हल्की सी सिकाई करनी है। समझ रहे हैं आप, इसके अंदर ऑलरेडी जो है अजवाइन है, लहसुन की कलियां जो है वो भुनी हुई हैं, मैंने नहीं ली हैं लेकिन आपको लेनी है, भून करके लेना है, उनको हल्का सा भून करके तब आपको इसमें डालना है। भूनना कैसे है इसके ऊपर ऑलरेडी वीडियो बना हुआ है, आप देख सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, आप देख लीजिएगा कि भूनना कैसे है लहसुन को, ठीक है। फिर हमें क्या करना है, ये गर्म तवे पे हल्का हल्का सा, ये तवा इतना जल्दी ठंडी नहीं, ठंडा नहीं होगा, आप अपने पास रख लीजिए उसको गर्म करके, बस जितनी देर तक ये गर्म से ठंडा होता है उतनी ही देर आपको बच्चे को सिकाई करनी है, आपको बैठ के घंटों नहीं करना है, विद इन अ फाइव मिनट्स ही आपको बच्चे को सिकाई करनी है। मतलब आप इसको गर्म करके लाए हैं, अपने बगल से रख दिया है और इस तरीके से आप करते जाइए और हल्का सा अपने हाथ पे देखिए और इस तरीके से पूरे चेस्ट पे आपको बच्चे की अच्छी तरीके से सिकाई कर देनी है। चेस्ट की भी कर देनी है और प्लस यहाँ बैक की भी कर देनी है अच्छी तरीके से, ठीक है। सिकाई करने के बाद विक्स से आपने सिकाई कर दी है, इस विक्स आपने लगा रखी है, विक्स की आपने अच्छे तरीके से इस तरीके से सिकाई कर दी है। उसके बाद आप बच्चे को जो है, जो कपड़े बच्चे ने पहने हुए हैं वो आप बच्चे को एक डबल कपड़े पहना दीजिए, ठीक है। ये जो सिकाई आप ऐसे ऐसे करेंगे वो आप पाँच मिनट तक कम से कम करेंगे। करना कितनी बार है, दिन में आपको दो बार करना है इसको, सुबह और शाम। इस तरीके से आप बच्चे की सिकाई कर देंगे, बैक की और चेस्ट की दोनों ही साइड की। इससे क्या होगा, बच्चे का जो कफ है, सर्दी खांसी जुकाम है, उसमें बच्चे को बहुत जल्दी आराम मिलेगा, ठीक है। समझ गए आप। तो इसको आपको कैसे करना है समझ में आया। और बच्चे को चेस्ट की अच्छी तरीके से सिकाई करने के बाद बच्चे को कपड़े पहना दीजिएगा और ध्यान रखिएगा कि आपके कमरे में उस टाइम पे पंखा ना चल रहा हो, पंखा बिल्कुल नहीं चलाना आपको उस टाइम पे, कम से कम आधे घंटे तक के लिए। आधे घंटे बाद आप बच्चे को जो है पंखे में ले जा सकते हैं, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। जब बच्चों को सर्दी खांसी जुकाम हो तो मदर्स जो है अपना बहुत ज़्यादा ध्यान रखें, ज़्यादा पानी का यूज़ ना करें, ज़्यादा देर तक नहाएं नहीं और गरम-गरम चीज़ों का सेवन करें, जिससे कि बच्चों को इंटरनल जो गर्माहट है वो भी मिल सके। तो ये भी आपको ध्यान रखना है। अगर बच्चे को ज़्यादा ही कफ की समस्या हो रही है तो इसके साथ साथ ये तो लाभकारी है ही, इसी के साथ साथ आप डॉक्टर्स की भी सलाह ले सकते हैं, इसमें कोई भी बुराई नहीं है, ठीक है ना। तो अब आप समझ गए होंगे दोस्तों, ये जो तरीका है दोस्तों ये बहुत ज़्यादा लाभकारी है। आप बच्चों की चेस्ट पर इजीली इस तरीके से सिकाई कर सकते हैं। आप चाहें तो बच्चों को जो है लहसुन की माला भी बना के रख सकते हैं चौबीस घंटे के लिए, जिससे कि बच्चे को जो यहाँ पे कफ है उसको मेल्ट होने में काफ़ी आराम मिलेगा। लहसुन की माला कैसे बनानी है उसके ऊपर ऑलरेडी वीडियो बनाया हुआ है, आप वहाँ से देख सकते हैं, जिससे कि बच्चों को बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी। तो ये वीडियो अगर आपके लिए हेल्पफुल रहा हो, आपको पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना तो बिल्कुल मत भूलिएगा। इस वीडियो को SHARE जरूर कीजिएगा अदर पेरेंट्स के साथ में, जिससे उनकी भी हेल्प हो सके। और ये जो तरीका है आपके बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा लाभकारी है, इसको ज़रूर इस्तेमाल कीजिएगा अगर आपके बच्चों को सर्दी खांसी जुकाम की समस्या है तो। और अगर चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को SUBSCRIBE करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, thank you.